मैं आपके लिए लेकर आप नया चाप्टर फ्ल्यूड मेकानिक्स और मैं आपके साथ आज ऐसे पाच कोशन डिसकस करूंगा जिसमें आपके मैक्सिमम् कॉंसिप्ट कवर हो जाएंगे तो जलो जल्दी स्टार्ट करते हैं तो मेरी आप मैं आपके साथ स्क्रीन शेर कर लेता हूँ चलो ठीक है यह हमारी स्क्रीन अब इस पर मैं डिसक्रेशन करता हूँ एक पॉइंट को लेके ठीक है पर यह तो मुझा इसको फूल करने को पहला कोश्चन पड़ों टू वाटर ढॉफ्स औप सेम रेडियस और फॉलिंग ठू एर एर मेसे कोई तो भी दो रेडियस दो ड्रॉफ फॉल हो रहे है सुपोज एक ड्रॉप वन है एक ड्रॉप टू है अब उन्हेंकर एक रेडियस हैने की ड्रॉफ वन की रेडियस अगर ल्ग कितने होने जाय है और दोनों की विलोसिटी कितनी ए सेंटी म Canon इसके विलोसिटी कितनी है final drop की terminal velocity पुछी है, पहली बात, terminal velocity का formula बताव मुझे क्या होगा, तो VT का formula होता है, 2 by 9 into G, r square G in bracket density of object minus density of liquid upon coefficient of viscosity, तो यहाँ पर terminal velocity का proportionality किसके साथ है, r के साथ क्या है, r का square, चुले, अब देखो, अगर इसके proportionality r square के साथ है बस हमें यही तो निकालने हैं अब मुझे बता जब दो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स radius r के एक बड़ा drop बनेगा तो उसकी radius को मैं capital r कहता हूँ क्या बता सकते हो radius क्या हो जाएंगी अगर आपका answer यह है सर फाइनल radius r plus r होनी चाहिए यहीं कि twice r wrong गलत इतना आसान नहीं है radius इतने आसानी से double नहीं हो जाती देखो जब भी दो drop बनके एक बड़ा drop बनेगा मिलके तो हमेशा volume जो होता है ना बच्चो volume constant रहता है volume क्या होता है constant रहता है volume नहीं बदलता यानि कि volume of small drops small drop और volume of big drop यह दोनों का volume जो एक पल रहेगा sir volume of small drop मतलब आपके पास दो drops थे तो दो drop का volume यानि कि इसको मैं कर कर मल्टिप्ला कर देता हो 2 into volume of small drop equals to volume of water big drop अब मुझे बताओ drop तो spherical होता है drop क्या होता है spherical होता है spherical का volume क्या होगा 4 by 3 by small r cube volume of big drop क्या लूमे 4 by 3 by capital r cube अच्चे से देखो यहां पर होईने capital r लिखा है और यहां पर small r लिखा है 4 by 3 by 4 by 3 by cancel हो जाएगा और यहां से आपको relation मिलेगा r cube equals to 2 into small r cube पहली बाद तो यह relation आपको मिल जाए ठीक है अब यह relation का यूज करके हमें terminal velocity निकालने पड़ेंगे अब terminal velocity निकालने के लिए सबसे पहली बाद इसका cube हटा दो क्यों भटा दोंगा दो की power कितने आजाएंगी 1 by 3 और r की power 1 यह हो गया आपका final relation अब आते terminal velocity of big drop ऐसे लिखता हो में terminal velocity of big drop upon terminal velocity of small drop क्या होगा बच्चों is directly proportional to r square अब big drop के radius क्या है capital r का square small drop के radius क्या है small r का square अब मुझे बताओ capital r को मैं क्या लिख सकता हो मैं लिख सकता हो 2 की power 1 by 3 into small r whole power 2 ऐसे लिख सकता हो गया मैं हाँ upon upon small r की power कितने हैं दो अब इसको solve करना है चलो इसको solve करते हैं अब यहाँ पर देखो यह दो पावर जो यह दोनों को आएगा यह कि टू की power 2 by 3 into r की power 2 divided by r की power 2 इस तरीके से यह portion cancel out हो जाएगा और final answer जो आपका यह आएगा टू की power 2 by 3 final answer क्या आएगा टू की पावर 2 by 3 एक बार पावर टू रजितरी को मैं दो तीन फॉर्म में लिख सकता हो तोलिए पर Sachen worth लिए toho 2017 को अए यह दो की पावर 2 by 3 को मैं see the itself अचो कि 2 की टू का power 2 और इसे को में 1 by 3 ऐसे वो लिख सकता हूँ अब 2 की पावर 2 है नहीं कि 4 4 की पावर 1 by 3 क्या यह आंसर है इसमें नहीं तो एक भी आप्षिन मैच नहीं हो रहा है कुछ गलत तो नहीं हो कि हुआ हां यहां पर हमें मल्टिप्लाय करना रहे गया पाथ से देखो यह पर उस्सते पूछए है टरमिनल विलोसिटी ओडिड्रॉप पुछा है न हमें हां तो हमने जो आउसर निकाला यह तो ratio निकालाए अब आप यहां पर मल्टिप्लाय करना बाकी रहे गया था बस terminal velocity of big drop upon terminal velocity of small drop जोगी कितनी है बच्चो 5 into सिर्फ 5 दी गई है तो terminal velocity of big drop क्या हो जाएंगा 5 into 2 की power 2 by 3 अब 2 by 3 को में क्या लिख सकता हूँ 5 into 4 की power 1 by 3 फाइनल आंसर इस इस 4th number का आंसर आ जाएंगे 5 into 4 की power 1 by 3 चलो next question की तिरब बढ़ते हैं अब ये question को देखो ये question को देखो ये भी interesting question है अब इसमें क्या दिया गया है पढ़ो अच्चे से question को और आप साल करने कोशिश करो अथीन liquid film form between U-shaped wire of slider supports 1.5 10 to the power minus 2 newton weight ये weight दिख रहे हैं आपको कितना weight है है 1.5 10 to the power minus 2 newton चलो आगे बढ़ते हैं the length of the slider ये length देख रहे हो ये length ये slider की length कितनी दी गई है आपको 30 cm कितनी cm 30 cm चलो उसके बाद the surface tension of the liquid film is ये बहुत आसान question है बच्चो हमारे पास force due to surface tension का formula क्या होता है force due to surface tension का formula होता है surface tension multiplied by length अब यहाँ पे जो weight है उस body का मैं दुसरे pain से highlight करता हो ये जो weight दिख रहा है ये नीचे लेके जाने के कोशिश करेगा इस slider को लेकिन surface tension के कारण ये slider उपर जाएगा ताकि surface area reduce हो तो यहाँ पे जो force लग रहा है और नीचे जो weight है ये एक दुसरे को balance होने ही चाहिए याने कि force due to surface tension equals to equals to एक सेगन equals to ये होगा weight of the slider slider पे जो weight रहा है उसके बरावर होना चाहिए तो इस weight को में क्या लेक सकता हो tension into length surface tension into length अब हो गया question song आपको weight giver है कितना weight दिया है आपको 1.5 10 to the power minus 2 okay equals to surface tension कितना दिया है वो तो निकालना है लेकिन अब मुझे बताओ अब यहाँ पे सबसी important part है देखो length जब आप लोगे वो कितनी लोगे length हमें 30 cm दी है 30 cm ले लेते हैं तो length आपको दी है 30 multiplied by 2 conversion कर लेते हैं 30 cm है तो इसको पहले meter में convert कर लो 10 to the power minus 2 into 2 अब इसको solve करो इसका answer कितना हैगा इसका answer आजाएगा calculation कर लेता हूं में 1.5 10 to the power minus 2 upon 30 10 to the power minus 2 into 2 तो यह तो cancel out हो गया तो इसका answer आजाएगा 0.025 क्या answer आजाएगा बच्चो 0.025 आएगे 4th number का answer आजाएगा इसका चलो next question पर चलते हैं next question देखलो अब ज़रा देखो इन्हें capillary tube experiment जब भी word आया capillary tube experiment सबसे पहले capillary tube का formula लिख लिए गोरो height of the capillary tube क्या होती है 2t cos theta upon water rho g r ओके यहाँ पर रो क्या होता है बच्चो density liquid density acceleration due to gravity r क्या होता है वो जो आपका tube होता है capillary tube जिसको आप पानी में deep करते हो उसकी radius उसकी क्या radius is smaller और T surface tension और theta क्या होता है angle of contact चलो अब इतना data काफी है question को solve करने के लिए अब उसने कहा है the water rises up to height of 10 cm यह question बहुत important है अगर एक capillary tube उसने कहा है कि capillary tube में 10 cm तक water rise होता है water rise by 10 cm water rise by 10 cm अब इसके बाद देखो if this experiment is conducted in a freely falling elevator freely falling elevator में g कितना होता है g होता है बच्चो आपका 0 wetless वाले condition होगे अब मुझे बताओ freely falling condition में जिसमें g के value आपका 0 हो जाएगा अब बताओ मुझे h कितना आना चाहिए g 0 हो गया तो h कितना हो जाएगा बच्चो infinite ऐसा कभी नहीं होता h कभी infinite नहीं होता h maximum अदलब जो भी आप liquid में capillary tube insert करो गया ठीक है तो liquid जो है यह maximum height तक आके रुख जाता है liquid जो उपर rise होगा infinite height तक नहीं जाएगा बस यहाँ तक आते से ही इसको रुखना है इससे नीचे नहीं जाएगा liquid नीचे नहीं जाएगा ना यह fountain बनेगा आपने fountain देखा होगा आप ऐसा imagine कर रहोंगे इससे नीचे चला जाएगा उपर से fountain बनेगा नहीं गलत fountain कभी नहीं बनता है यह maximum height तक जाएगा और रुख जाएगा यह बोद conceptual question है maximum height जो है तुमारे capillary tube की वो कितनी दी गई है maximum height जो है यहाँ पर दिया गया data 30 cm तो वहाँ तक जाके और रुख जाएगा ओके यह question बहुत important था और interesting question था चलो next question के तरफ बढ़ता हूँ यह question देख लो यह question भी बहुत interesting है हमेशा याद रखना बच्चो food mechanics से question solve करती समय area जब भी increase होगा मैं इसको highlight करके देता हूँ हमेशा area जब भी पानी flow होगा किसी pipe में तो वह area जब भी greater होगा तो velocity decrease होगी pressure increase होगा ठीक है यही ycvr से true है जैसे कि area अगर decrease है तो velocity increase होगी pressure decrease होगा ठीक है आपने पेड़ों को पहुदों को पानी दिया होगा उसके spine देते समय हम जन्रली का करते है कि हमारा जो pipe होता है उसका जो सामने अला portion होता है उसे compress कर देते है ताकि velocity बढ़ जाए तो हम ऐसा क्यों करते है ताकि area जब भी बढ़ता है decrease होता है तो velocity increase होती है लेकिन pressure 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 हमेशा decrease होता है velocity के opposite चलता है अब मुझे बताओ A का area देखो C का area देखो और B का area देखो किसका area सबसे ज़्यादा पल यह बताओ मुझे area of C is greater than area of A and area of A is greater than area of water B ठीक है यह लिख लिए होगा आपने यह सबसे important है अब यहाँ से देखो सबसे important क्या चीज़ दिए है इस पार्ट आज़ दा हायस विलोसिटी तो पूर सिंपल है रहे जिसका area सबसे ज़्यादा उसके विलोसिटी सबसे कम ठीक है अब सबसे ज़्यादा विलोसिटी किसकी होगी फिर एक ही एक ही नहीं सबसे ज़्यादा विलोसिटी सबसे ज़्यादा क्या रहना चाहिए अच्छाव पास कुछा अच्छाव नहीं नहीं पहला कॉस्टी हो गया था ये दूसरा कॉस्टी नहीं तीसरा question हो गया था और यह चोथा question था अच्छा पाच्छा question नीच है यह question देख लो work done in increasing the size of a soap fill from 10 cm by 6 cm चलो मानलो कोई area ले लेते हैं कितने बाइ कितने का बच्छो 10 cm बाइ मानलो कि यह side आपको दी है 10 cm और यह side आपको दी है 6 cm ठीक है उसके बाद अब यह area जो है बठो है increase हुआ है चलो increase area को मैं कुछ अलग paint से दिखाता हो लगे तो लकष कई तेंसको कि се लो कलर से दिखाते हैं तो increase area मानलो कुछ ऐसे दिखteri होगा यह area increase होगा इस जो portion दिखे है आपको यह वाला portion दिख रहा है इसको क्या कहता है बच्चों इंक्रीज इन एरिया चलो फाइनल एरिया कितना हुआ है फाइनल एरिया आपका 10 cm by 11 cm हुआ है चलो मैंने जो एरिया है आपका यह इंक्रीज हुआ है और यह बढ़के कितना हुआ है 11 cm कितना cm 11 cm जब भी ऐसे कुश्चन आए सबसे पहले इनिशिल एरिया फाइंड कर लो इनिशिल एरिया क्या था आपका 6 by 6 by 6 by 10 यहने कि 60 cm का स्क्वेर फाइनल एरिया आपका बढ़ गया था 10 by 11 हो गया था इतना हो गया था 10 by 11 जो कि आएंगा 121 सॉरी 111 सॉरी फिर से गलत 111 cm का स्क्वेर ठीक है यह हो गया आपका इनिशिल एरिया और इलिसेंड दो से यहां पर यहां पर कितने से मल्टिप्ला करना पड़ेगा दो से तो यहाँ पर work का answer दिया था, आपको work दिया गया था, 3, 10 to the power minus 4 joule, surface tension shaft से में निकालना है, question में हाँ सही है, delta यह मतलब, a final minus a initial, a final कितना है बच्चो, 1110, a initial कितना है, 60, और कितने से multiply करना है हमें, 2 से, तो इसको solve करते है, t into, 6 into, 6 में से 110 को subtract करतो, 40, और कितना हो जाएगा, 50 15, 15 into 2, और यह कितना हो जाएगा, 100 into t, चलो, अब दिक्कत क्या है कि हमने surface area तो ले लिया तो, लेकिन surface area किसमें था आपका, centimeter का square में, तो इसे convert भी करना पड़ेगा, हमें, meter square में, तो इसे में multiply कर देता हू, 10 to the power minus 4 से, ठीक है, 3 into 10 to the power minus 4, यह तो cancel out हो गया, तो t कितना आया है बच्चों आपका, t आजाएंगा, t आजाएंगा, 3 upon 100, यानि कि 0.03, या आना चाहिए answer, surface tension, एक बार cross check कर लेते हैं, यानि कि यह answer आजाएंगा, आपका, 2 second number का option आजाएंगा, ठीक है, तो होफ सो आपको वीडियो अच्छा लागा होगा, वीडियो अच्छा लागा, त आप मुझे contact कीजिए, मैं आपकी पूरी help करूंगा, ठीक है, thank you so much students, bye, good night.